प्रिवियस के जो 10-15 वीडियो रिकॉर्डेट हैं उस पे एक स्टुडेट ने कुछ कम्लेंट रेस किया था मैं उनकी बाद से पूरा सहमत हूँ कि कैमरे के अंदर उनका फेस आया उनको अप्जेक्शन हुआ उनने उस पे लिखा उस बाद से मैं बिल्कुल सहमत हूँ तो अपसे मेरा मोटो एक ही होता है कि जो मैं कंटेंट बना रहा हूँ वो बच्चो के काम आए और अभी जितने भी प्रिवेस वीडियो हैं उनके एमस को में ब्लड गड़ता हूँ एक तो दिन का रेंडिंग का टान चलता है तो जो भी बच्चो ने कंप्लेंड किया है या आपकी पर्मिशन देनी तो उसके लिए भी माफी मानुता हूँ और जो वीडियो जितने अभी 15-20 वीडियो जो भी अप्लोड हूए है उनका जो वीडियो दिखाई दे रहा है अगर आपको उसमें कम से कम दो से तीन दिन आप चुप के और सामने आओ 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 अब से चुप के देगा हूँ तो एक-दो दिन का समय लगेगा वो सारे वीडियो ब्लर हो जागे ना कोई शुनी और अपसे जितने भी वीडियो बनेंगी वो उसमें कम यूज नहीं करेंगे ओनली स्क्रीन एंड वाइस यह तो तो आइटिंग इसी को भी दिक्कत नहीं और उसमें different different modes में हम create कर सकते हैं ठीक है तो हमने modes हमने देखा कि हमने append mode देखा right mode देखा है ना इस तरीके से हमने बहुत सारे modes देखे हैं आज का जो वीडियो है फाइल को हम कैसे system से remove कर सकते हैं how we can remove or delete a file in python so चलिए start करते हैं यहां पर जो file handling का हमारा जो अगला topic है आज का वो है delete file how we can delete a file with the help of python so delete a file to delete a file you must use OS module so OS का मतलब होता है operating system so operating system का module है जिसका हमें योग करना होगा so उस module को जो है import OS so import के बाद हमेशा module name होता है तो दो प्रकार की module होगी एक predefined module और एक user defined module तो मैं आपको आज की video के अंदर आपके खुद के भी modules बनाना में बता दूँगा और उन modules को आप आगे चलके कहीं ने कहीं pip.py website पर आप upload कर सकते हो pip.pypy sorry so pypy.org यह वो website है जहां पर python के जितने भी packages होते हैं जो आप developer बनाते हैं और आपको लगता है कि यह packages दूसरों के भी काम आएगा तो आप इन packages को कहां पर upload करते हो pypy.org पर upload करते हो अभी तक 3,43,501 जो python के projects upload किये गए तो इनी को हम modules कहते हैं इनी को हम क्या कहते हैं modules कहते हैं तो ऐसे दो modules होंगे एक तो python वालों ने अपने लिए बना रखा हो built-in modules और एक built-in नहीं है आपने बना रखा है मगर आपको लगता है कि यह module और भी python developers को काम आसकता है ऐसे modules को आप बनाते हैं और इसको कहा अप्लोड करते हो आप pypy.org पर अप्लोड करते हैं तो जब भी आप कोई module आप डाउनलोड करते हैं तो मुझे बताईए कि python के कोई से भी module आप कैसे डाउनलोड करते हैं okay so pip, pip क्या है package manager है तो जब भी आप कोई package बनाते हो कोई library बनाते हो कोई code बनाते हो उसे आप python के अंदर आप package बोलते हो ठीक है library बोल सकते हो package बोल सकते हो यह package बनाके अगर आपको लगता है कि package कि और भी python developer के पाम आ सकता है तो उस package को आप अपने system में रखते हुए का रखते हैं pipi.org पर जितने भी python के third party libraries हैं यह libraries ना बोलते हुए python की language में हम क्या बोलेंगे packages तो जितने भी third party packages हैं वो pipi.org पर upload किये जाते हैं इसे बहुत सारे packages हमारे पास available है तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे कि किसी file को यदि delete करना है तो हमें modules के आवश्यक्ता होती है तो आप module का है package के है library का है कुछ भी आप कह सकते हैं बात एक ही है तो दो प्रकार के modules हो सकते हैं या दो प्रकार के packages हो सकते हैं built-in packages और a third party so operating system इसमें से एक ऐसा module है जो कि python ने python के developers ने अपने लिए internal use के लिए बना रखा है ताकि operating system में जो चीजे मौजूद हैं जैसे कि for example कोई file है कोई folder है इन्हें आपको access करना है इनको आपको delete करना है तो उसके लिए python developers में एक ready-made code जो है एक ready-made module बना रखा है उसी module का नाम क्या है operating system मैं इसी वीडियो में आपको या इसी class के अंदर मैं आपको क्या करूँगा एक अपना खुद का भी custom module बनाना बताऊं obviously कि जिस प्रकार से यह OS module बना हुआ है तो क्या हम हमारा module ली बना सकते हैं क्या सब बिलकुल बना सकते हैं तो चलिए मैं यह start करता हूं और इसमें आपको मैं एक module बना के बताता हूं और file को remove करके भी बताऊं college python और आज जो है हमारा py16 lecture है तो py16 इसमें आप जाएए code. करें so code. से क्या होगा आपका vs code editor start हो जाएगा और मैं screen का size थोड़ा सा resolution बढ़ा कर देता हूं ताकि आप सभी को resolution पर आपको proper तरीके से दिखाई दे ठीक है आप सभी को दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर जो है हम आज जो topic देख रहे है python delete file python के अंदर हमें जो है किसी file को delete करना है तो वह हम कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले एक built-in module की हमें आवशक्ता होगी तो चलिए वही module हम बनाते हैं तो यहाँ पर हम गए और terminal मैंने launch किया कोई मुझे बता सकता है कि एक file बना लें के लिए कौन सी command होती है touch space और यहाँ पर my.py मैंने अपनी file का नाम दे दिया my.py कुछ भी नाम दे सकते हैं बट extension क्या होना चाहिए हमेशा .py होना चाहिए चलिए मैंने यह file बनाया और इसके अंदर मैं चाहता हूँ अभी एक file यहाँ पर आपके लिए create कर देता हूँ test.txt और इस text file में मैंने hello message लिग दिया और यह file मैंने पहले ही बना के रख रखिये मैं चाहता हूँ कि जैसे ही इस python file को मैं run करूँ यह file particular मेरी यहाँ से remove हो जाए तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ एक built-in import module में import keyword का use करते हुए मैं OS module को import करवा हूँआ So OS stands for operating system So OS is operating system So Python के अंदर बहुत सारे built-in modules हैं जिनने आप reuse कर सकते हैं तो उसी module का जो है एक remove नाम की method है उसे आप use कर सकते हैं OS यहाँ पर आप small में लिखना So यहाँ पर आप OS small में लिखना मैंने OS small में ही लिख रखा है So यहाँ से आप करेंगे OS dot remove So OS module की एक method है remove method इसका आप उप्योग करेंगे और यहाँ पर आप जिस भी file को आपको remove करना है उसका आपको address देना पड़ेगा string के अंदर So string आप चाहें तो double quotation आप चाहें तो single quotation दोनों ही आप यूज कर सकते हैं जैसे ही मैं double quotation लगाऊंगा तो देखो एक dot slash आ रहा है और एक dot आ रहा है program is my.py so my.py को मैं run करूँगा और जैसे ही मैंने run किया देखो text.txt file चली गई तो definitely इस प्रकार से जो है आप अपना जो है आप अपनी system के अंदर पड़ी हुई किसी भी file को आप remove कर सकते अब रही बात कि sir आपने जो है operating system module का आपने use किया तो यह module सर बनते कैसे हैं तो उसी के लिए मैं आपको एक module बना के बताता हूँ so यहाँ पर आपको इसी भी file बनाएं जैसे यहाँ पर आपने बनाया a.py और इस a.py के अंदर जो है आप एक method आप define कर सकते हैं आप लिस्ट कोई से भी data structure आप define कर सकते हैं first of all I am going to define a particular function so let's define a function here so यहाँ पर मैं एक function बनाऊँगा function define करने के लिए def keyword का use कर सकते हैं and उस function का नाम indeed मैं क्या रखना चाहूँगा remove और इस function का काम सिर्फ यह होगा file have been removed सो इस function का क्या होगा इस इतना सा होगा कि console पे print करता कि वाइल को यहीं रण करना चाहता हूं तो मैं यह आ पर क्या करसकता हूं इस function को define करना और function को call करना function से related दो ही बाते होती हैं हमेशा आपको याद रखनी है, step first, define the function, step second, call the function. तो function से related दो ही बाते होती है, मैं हमेशा इतके बड़े-बड़े हम software's पर काम करते हैं, हम कभी भी हमें कोई दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि foundation जो है, आपका programming language की समझने की जो शम्ता है, वो बहुत ही strong level पर हुनी चाहिए, तो आप basic basic चीजें वो ही मैं आपको समझा रहा हूँ कि आप function define करें and function को call करें, so यहाँ पर जो यह मैंने function को call किया and then इसी file को मैं run करता हूँ, so py python और मैंने इस file का नाम दे दिया, the file has been removed, अब मुझे यह चाहिए कि मैं इसकी calling यहाँ न करवाते हुए function को सिर्फ define कर दूँ और किसी और file के अंदर इसको मैं क्या कर लो, as a module import कर ले, तो ऐसा possible है, जब आपकी keyword का use करें, import, space and then the name of the module, so आपके file का जो नाम है, वही module name हो जाता है, ठीके, तो मैंने सिर्फ क्या लिखा, import a, extension नहीं लिखना है, import a.py बिल्कुल नहीं लिखना है, सिर्फ file का आपको क्या लिखना है, name लिखना है, import a, import os, थोड़ा compare करना, कि os module बनाने वाले भी developer है, उन्होंने भी कुछ नो कुछ तो किया होगा, तो मैं एक general linking करके बता रहा हूं कि यह module lecture में काम केसे कर रहे हूंगे, तो मैंने a नाम का अपना खुदका एक module बनाया है, उस module के अंदर है क्या, एक function है, उस function का नाम क्या है, remove है, तो चलिए, इसी function को call करवाते हैं, अब किस file से, my.py file से, so let's call the remove function which is available inside a module, so a.remove, a.remove, बस इतना सा आपको बोलना है, इतना सा आपने बोला, and then आप देखिए क्या होता है, so sorry, यहां पर आपको क्या करना है, python, और किस file को run करना है, my.py को run करना है, obviously, my.py को मैंने run किया, और cannot, क्योंकि वो file अविलेबल नहीं है, चलिए वो text.txt file में यहां पर create कर देता हूँ, and then फिर से जो है, मैं इसको run करके आपको बताता हूँ, so मैं इसको run करके बता हूँ, python, my.py file को run किया, और message के आगिया, the file has been removed, तो आप थोड़ा अचा connect करें, कि built-in module आखिर में use कैसे होते हैं, तो built-in module जो है, यहां पर मुझे इस example से में आपको जो है, operating system module के बारे में समझाना है कि OS क्या है, एक module है, जो कि कोई ने कोई file होगी, OS.py हमें दिख नहीं रही है, मगर python के internal installation में कही ने कहीं तो होगी, अब मैंने बोला import a, तो आप क्या बोल सकते हो कि हाँ sir, a.py नाम की कोई ने कोई फाइल होगी, जो कि आपके यहां पर पढ़ी हुई है, चुकि यह मेरी बनाई हुई file है, कि आप अपने custom module भी बना सकते हैं, so this is an example of predefined module, so example of predefined module, and this is an example of what, example of user defined module, so user defined module, ठीक है module, user defined module, तो थोड़ा सा आप connect करेंगे, os.remove और a.remove, os.remove क्या है, os module का नहीं में और उस module के अंदर कहीं न कहीं, remove नाम की क्या होगी, method होगी, बनी हुई होगी, वो file को कैसे remove करेगी, इतना deep dive होनी नहीं करना है, बढ़ इतना पता होना चाहिए, किसी module के अंदर किसी file को कैसे हम use कर सकते है, तो मैंने आपके सामने ही a.py नाम का module बनाए कि नहीं बनाए, और उसी के अंदर similar, मैंने क्या बनाई, remove नाम की method, तो यहां पर मैंने उसी को simulate किया, आपको ऐसा मैंने बताना चाहा, कि यह काम कैसे करेगा, तो यही था हमारा file remove के बारे में basically, तो python के अंदर कभी भी आपको कोई file remove करनी पड़े, तो उसमें आपको किस module की help लेनी पड़ेगी, built-in module OS की हमें help लेनी पड़ेगी, और उस OS module के अंदर remove नाम की method है, जिसे हम जो है call करके किसी भी particular file को हम remove कर सकते हैं.